जय हिंद दोस्तों। देखिए, आपका पैट का एग्जाम आपके बिल्कुल नज़दीक है। अब उसमें 20 नंबर का डीआई यानी कि data interpretation, line graph, pie chart से आपके क्वेश्चन आने हैं। तो चार डीआई आएंगे, एक डीआई में आपके पांच क्वेश्चन होंगे। तो 20 नंबर ये बिल्कुल पक्के हैं कि अगर इन पर अच्छे से काम कर लिया जाए। देखिए, आप जीएस कितना भी पढ़ लो कि जीएस में ज़रूरी नहीं कि आप 20 में से अगर 20 क्वेश्चन का पढ़ के जा रहे हो 20 में से कर पाओ। लेकिन डीआई में क्या है, जैसे मैथ्स के 30 क्वेश्चन आ रहे हैं, बीस तो तुम्हारे डीआई के हैं, पाँच मैथ्स के हैं, पाँच रीजनिंग के हैं, ठीक है। तो मैं आज इस क्लास में ये देखना चाह रहा कि जो 20 क्वेश्चन हैं इसमें से कैसे कैसे हम 20 ले पाएँ। तो मैं भी क्लास में बहुत सारे इतनी सारी डीआई कराई है, तो उसका जो कंक्लूजन निकला है वो मैं कंक्लूजन बताने जा रहा। एक क्लास में मैं आपकी पूरी डीआई खत्म कराने नहीं जा रहा हूँ। मैं क्या कराने जा रहा हूँ, जो मैं इतने सारे एक हज़ार क्वेश्चन की सीरीज क्लास में कराई है तो उसका जो कंक्लूजन निकला है वो कंक्लूजन आपको बताने जा रहा हूँ। वो कंक्लूजन क्या है, इसका निष्कर्ष क्या है। देखिए, डीआई में जिस टाइप के भी क्वेश्चन बन सकते हैं उनमें सिर्फ एक ही फ़र्क पड़ता है, क्वेश्चन में कोई भी चेंजेस नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ डेटा देखने में चेंज होता है। कभी जो डेटा होगा वो इस तरीके से दे रखा होगा, कभी इसको इन्होंने क्या किया होगा, परसेंटेज में डिवाइड कर रखा होगा, प्रतिशत में डिवाइड कर रखा होगा, और कभी इसी पाई चार्ट को उन्होंने डिग्री में डिवाइड कर रखा होगा। किसमें कि इतने डिग्री, इतने डिग्री, इतने डिग्री, इतने डिग्री। या ऐसा हो सकता है कि लाइन ग्राफ बना दें इस तरीके से क्वेश्चन को कि ये इतना और इतना, इस तरीके से क्वेश्चन बना देंगे, या एक इस तरीके से बना देंगे, ऐसे बना देंगे ग्राफ कि ऐसे ग्राफ चढ़ा, इस तरीके से। लेकिन इन सब में एक चीज़ कॉमन है, और वो चीज़ कॉमन क्या है उस पर आज हम बात करने जा रहे हैं। आपने ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं की है, लेकिन इस क्लास को देखने के बाद आप सारे क्वेश्चन को लगभग लगभग कर सकते हैं। बहुत टिपिकल नहीं है, लेकिन चीज़ों को थोड़ा सा समझना पड़ेगा कि मैं इस बात पे बात करना जा रहा हूँ कि आखिर क्वेश्चन किस किस लेवल का बन रहा है, किस किस लेवल का क्वेश्चन बन सकता है और कैसे कैसे क्वेश्चन बन सकता है, उन सारे क्वेश्चन के पैटर्न को जानना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो आप देखिए, जो डीआई होती है ना, पहले मैं पाई चार्ट की बात करूंगा, एक एक करके बढ़ेंगे। पहले मैं पाई चार्ट की बात करूंगा, तो जो पाई चार्ट होगा वो इस तरीके से उन्होंने दे रखा होगा, ठीक है। अगर उन्होंने इसको परसेंटेज में तोड़ रखा होगा, या इन्होंने इसको, जैसे मैंने कह दिया ये ए परसेंट है, ये वाला बी परसेंट है, ये वाला सी परसेंट है और ये वाला डी परसेंट है। या तो ये डेटा परसेंटेज में वैल्यू लिखी होगी या ये डेटा आपका डिग्री में लिखा होगा। अगर ये परसेंटेज में लिखा होगा तो आपको इनको जोड़ने की आवश्यकता नहीं है। इन सबको अगर देखिए कोई भी वैल्यू होती है वो हमेशा हंड्रेड परसेंट होती है। अगर आप इसको वैल्यू में चेक करेंगे तो ये वैल्यू hundred ten percent, hundred percent ही होगी। आप ऐसा नहीं है कि आपको A plus B plus C plus D बराबर चेक करने बैठ जाएँ, आपको ये वैल्यू अपने आप ही पता चल जानी चाहिए हंड्रेड परसेंट होगी। अगर ये वाली वैल्यू नहीं दे रखी है, मान लो ये वाली मिसिंग है और पूछा ये कितनी है, तो टोटल जोड़ा, अगर यहाँ से लेके यहाँ तक ये 90 परसेंट बैठ गया, कितना बैठ गया, 90 परसेंट बैठ गया, तो ये वाली वैल्यू कितनी आ जाएगी, 10 परसेंट। यानी कि टोटल परसेंटेज में जो होगी वो कितनी होगी, 100 परसेंट। कितनी होगी, 100 परसेंट। अब बात आती है कि अगर डिग्री में होगी तो क्या होगा।
चलो डिग्री में भी बात कर लेते हैं, ठीक है। डिग्री में अगर होगी तो अगर इन्होंने कह दिया कि ये एक्स डिग्री है, ये वाई डिग्री है, ये जेड डिग्री है और ये के डिग्री है, तो अगर डिग्री में चेक करेंगे तो भाई जी जो डिग्री होती है ना वो टोटल 360 डिग्री का होता है। ये जो पूरा राउंड होता है ये 360 डिग्री का होता है, ये 90 का होता है, ये 180 का होता है, ये 270 का आ जाएगा ऐसे करके, ठीक है। और जो कंप्लीट होता है ये 360 डिग्री का, आपको अच्छे से पता है। तो अगर ये डिग्री में वैल्यू दे रखी है तो 360 डिग्री होगी और परसेंटेज में दे रखी है तो ये 100% होगी, ठीक है। अब इस पर कैसे क्वेश्चन बनेंगे, उस पर इस पर भी क्वेश्चन बहुत सारे बन जाते हैं। अब मुझे एक बात क्लियर हो पा रही है कि जो 100% है, जो 100% है ये 360 डिग्री के बराबर है। जो 100% है ये 360 डिग्री के बराबर। बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से बन जाते हैं कि 10% की वैल्यू कितनी होगी, तो 10% की वैल्यू देखो 36 डिग्री हो जाएगी। कितनी हो जाएगी? 36 डिग्री हो जाएगी। और अगर मैं 1% की वैल्यू निकालना चाहूँगा तो 3.6 डिग्री हो जाएगी। इस पे भी बहुत सारे क्वेश्चन बन जाते हैं। आप जब देखेंगे, अभी मैंने 1000 क्वेश्चन की सीरीज कराई है क्लास में, तो मुझे ये साफ-साफ क्लियर हुआ कि भाई 1% की वैल्यू 3 पॉइंट, इस पे भी बहुत सारे क्वेश्चन बन जाते हैं। कैसे क्वेश्चन बन जाते हैं, इसके लिए हमें क्वेश्चन देखना पड़ेगा। लगाओ क्वेश्चन लगाओ। जैसे ये इन्होंने एक पाई चार्ट दे रखी है, ये जो वैल्यू है वो आपको परसेंटेज दे रखी है। देखिए 20%, 30%, 5%, 15%, 18%, 12%। तो आप ऐसा नहीं है कि आप इनको चेक करने बैठ जाओ, जो चेक करने मत बैठो। आप अगर इनको चेक करेंगे तो आप 100% ही पाएंगे। आप पाएंगे कि जो वैल्यू है वो कितनी है, 100% है। कितनी है वैल्यू? 100% है। कोई दिक्कत? ठीक है। अगर आप ऐसा भी हो सकता था कि अगर उन्होंने इस चीज़ को मिस कर दिया, इस चीज़ को नहीं दे रखा है और कहा, कह दिया जाए आपसे कि बताइए कि भोजन पर कितने परसेंट को खर्च किया गया है, तो आप क्या करेंगे कि आप यहाँ से लेके यहाँ तक जोड़ेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक जोड़ेंगे और इसे 100 में से घटा देंगे, क्योंकि आपको पता ही है कंप्लीट कितना परसेंट हो जाएगा, पूरा 100% होगा। और यहाँ से लेके यहाँ तक हमने चेक किया और पता चला 70% है, तो इसमें से 70% घटा देंगे और ये वैल्यू, वैल्यू स्पीड से बता देंगे कितना परसेंट है, 30% है। क्लियर हुआ? अब और कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं? अब ये क्वेश्चन बन सकते हैं कि बताइए कि किसी, जी ऐसा होगा कि जैसे मानो मैं कमाता हूँ, मैं कमाता हूँ तो मेरी जो सैलरी है मैं तो 100% लेके आऊँगा पैसा। अब 100% जितना भी पैसा लेके आया उस 100% को मैंने 20% मकान किराए पे खर्च कर दिया, 12% के कपड़े वगैरह खरीद लिए, 18% एजुकेशन पे खर्च कर दिया, ठीक है, 15% ईंधन पे खर्च कर दिया, 5% एक्स्ट्रा खर्चा हो गया और 30% भोजन पे। तो ऐसे ही क्वेश्चन बन जाएगा कि बताइए कि मकान के किराए पे कितना त्रिज्यखंड कोण बना, मकान के किराए का कितना त्रिज्यखंड कोण बना। यानी कि हमको पता था कि जो 100% की वैल्यू है वो 360 डिग्री है, तो 10% की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 36 डिग्री। कितनी आ जाएगी, 36। और कहने लगे कि मकान के किराए पे कितना खर्च किया है, तो भाई जो हाउस रेंट पे खर्च किया है उन्होंने 20%। कितना खर्च किया है, 20%, तो 20% की वैल्यू आ जाएगी 72 डिग्री।
ये क्वेश्चन आ जाएगा। ऐसे पूछ लेगा कि भोजन पर कितना खर्च किया है, तो भाई भोजन पर खर्च किया है तीस परसेंट और दस परसेंट की वैल्यू अगर छत्तीस है तो दस तिया तीस और छत्तीस तिया एक सौ आठ। ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है। आपसे वस्त्र का अलग डिग्री पूछ सकता है, इसका अलग पूछ सकता है, किसी का भी क्वेश्चन पूछ सकता है। आपसे ये भी पूछ सकता है कि बताइए उस बंदे ने भोजन पर किए खर्च और मकान पर किए खर्च, भोजन पर किए खर्च और मकान पर किए खर्च के बीच कितने डिग्री का त्रिज्यखंड कोण बन रहा है। मकान पर खर्च किया और भोजन पर खर्च किया, उसके जो अंतर है उसका कितना डिग्री त्रिज्यखंड कोण बन रहा है। तो हमने कहा भाई भोजन पर किया है तीस परसेंट और मकान पे किया है बीस परसेंट, यानी कि इन दोनों का डिफरेंस कितना है दस परसेंट, और हमको पता है दस परसेंट की वैल्यू है छत्तीस डिग्री। ये क्वेश्चन का आंसर है। क्वेश्चन घुमा घुमा के क्वेश्चन पूछ सकता है, कई प्रकार से क्वेश्चन बन सकते हैं। और इसके अलावा क्या बन सकते हैं, इसको भी देखो। अब वो कह देगा कि मैं सात हजार रुपये कमाता हूं। मैं कितने कमाता हूं? सात हजार। अगर मैं सात हजार रुपये कमाता हूं तो मैं हंड्रेड परसेंट कमाता हूं, यानी कि मेरी हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी है? सात हजार। मेरी हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी है? सात हज़ार। अगर मैं एक परसेंट का मान निकालना चाहूँगा तो कितना हो जाएगा? सत्तर। एक परसेंट का मान कितना आ जाएगा? सत्तर। यदि मैं सात हज़ार रुपये मंथली कमाता हूँ, अगर मैं सात हज़ार मंथली कमाता हूँ, इसका मतलब मेरी हंड्रेड परसेंट जो इनकम है वो सात हज़ार के बराबर है। और इस मंथली इनकम को विभिन्न विभिन्न भागों में मैंने खर्च किया है, तीस परसेंट भोजन पर, बीस परसेंट मकान के किराए पर, इत्यादि इत्यादि। अब मुझसे क्वेश्चन पूछने लगे कि बताइए कि अगर मैं सात हज़ार रुपये मंथली कमाता हूँ तो मैं हाउस रेंट पे कितना रुपये खर्च करता हूँ। तो मैंने देखा कि हंड्रेड में कमाता हूँ हंड्रेड परसेंट और हंड्रेड परसेंट की वैल्यू सात हज़ार है तो एक परसेंट की वैल्यू सत्तर हो जाएगी। और हमसे पूछा कि हाउस रेंट पे कितना खर्च करता है, तो भाई हाउस रेंट पे करता है बीस परसेंट। कितना परसेंट? बीस परसेंट। और हमें पता एक परसेंट की वैल्यू सत्तर है तो बीस परसेंट सात दूनी चौदह सौ हो जाएगा। पूछने लगे कि भोजन पर कितना खर्च करता है, भोजन पर करता है तीस परसेंट और एक परसेंट की वैल्यू सत्तर है, यानी कि इक्कीस सौ इसका आंसर आ जाएगा। आपसे पूछने लगे कि वस्त्र पे कितना खर्च करता है, तो बारह परसेंट यानी कि बारह गुणे सत्तर। आपसे पूछने लगे कि वस्त्र पर और मकान पर कितने रुपए का अंतर है, वस्त्र पर किए खर्च और मकान पर किए खर्च, मकान के जो किराया दिया उस पर किए खर्च का कितना अंतर है। तो भाई मकान के किराए पे किया है बीस परसेंट और वस्त्र पे किया है बारह परसेंट, यानी कि जो डिफरेंस है वो कितना है आठ परसेंट। कितना है? आठ परसेंट। और एक परसेंट की वैल्यू सत्तर है तो आठ सत्तर छप्पन पाँच सौ साठ हो जाएगा। विभिन्न विभिन्न क्वेश्चन बन सकते हैं। आप एक मैं पूरी डीआई नहीं करा रहा आपको, मैं पैटर्न समझा रहा कि किस किस पैटर्न से आपके क्वेश्चन एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, अब क्या बन सकता है दूसरा तरीका, पेज को खाली कीजिए।
अब आपसे एक क्वेश्चन और बनते हैं, वो ये बनते हैं कि ए जैसे वैल्यू थी भोजन और मकान, तो उसको ए और बी में टर्म में तोड़ सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा आपका। कहने लगे कि जो ए है वो बी का कितना परसेंट है, ए बी का कितना परसेंट है। कहने लगे जो ए बी का कितने प्रतिशत है। अगर ये क्वेश्चन आ रहा है कि ए बी का कितने प्रतिशत है तो आपका एक क्वेश्चन अलग बनेगा। और एक क्वेश्चन कहने लगे कि ए की तुलना में बी कितना प्रतिशत है, ये एक अलग क्वेश्चन आ गया। अब इन दोनों की अलग अलग दिक्कत, इसका अगर सॉल्यूशन होगा तो क्या होगा, ए बी का कितना परसेंट है, ये पहले वाले की बात हो रही है, इस पहले वाले की बात हो रही है और ये दूसरे वाले की। अगर पहले वाले का जो सॉल्यूशन होगा ए बी का कितना परसेंट है, और हमें पता है जब परसेंट का साइन हटेगा तो सौ नीचे आ जाएगा, यहाँ पर ए की वैल्यू लिख देंगे और यहाँ पर बी की वैल्यू लिख देंगे, के की वैल्यू आ जाएगी। और दूसरे वाले का जो दिक्कत है, दूसरे वाले का जो सॉल्यूशन आएगा वो क्या आएगा, ए की तुलना में बी कितना परसेंट है, तो ए की तुलना में बी कितना परसेंट है, इसका सॉल्यूशन ऐसे आएगा। लेकिन देखने में आपको लगेगा कि बिल्कुल सेम है और उनमें कोई फर्क नहीं है, लेकिन अगर आप गलत कर बैठेंगे तो इनके लिए आपको क्या करना है, एक बहुत छोटी सी बात देखो, जैसे गांव का अगर कोई बंदा गरीब है, बिल्कुल सबसे लोअर क्लास वाले की बात कर रहा हूँ मैं, गांव का सबसे ही गरीब है, उस बंदे से आपने अभी अपनी कंपेयर की है कि मैं इस, अभी इस बात को लेकर खुश हुए हो कि मैं इससे तो अमीर हूँ, कभी नहीं। आप हमेशा परेशान या इस बात से लेकर होते हो कि गांव का जो सबसे अमीर है मैं उससे गरीब हूँ। कभी आप अपनी तुलना सबसे गरीब मंदिर के बाहर जो बैठा है भिखारी, आप उससे अपनी तुलना नहीं करते हैं। आप अपनी तुलना करते हैं आप अपनी फील्ड के माहिर से। अगर आप जिस भी फील्ड में हैं, अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं या जो भी काम कर रहे हैं, तो आप अपनी तुलना टॉपर से करते हैं, भाई मैं उससे पीछे हूँ। कभी इस बात को लेकर नहीं खुश होते हो कि वो फेल हो गया मैं पास हो गया, इस बात को नहीं कि आप कहते हो उससे मेरे नंबर कम आए। यानी कि जब भी कंपेयर होती है वो बड़े बंदे से होती है, छोटे से नहीं होती है। तो आप अपने दिमाग में एक बात को बैठा लो बस। बात ये थी कि जब भी एक क्वेश्चन ऐसे कहे ए बी का कितना परसेंट है या ए की तुलना में बी कितने परसेंट है, आप टेंशन मत लेना। आप क्या करना, टेंशन ही नहीं, हमें पता है कि ए और बी की बात हो रही है, ए और बी की बात हो रही है कि कितना परसेंट है, कितना परसेंट है या तुलना में कितना परसेंट है। आप के वहां लगाना जो वैल्यू बड़ी हो, क्योंकि कंपेयर हमेशा बड़े से होता है, छोटे से नहीं होता है। के आप कहां लगाना, जहां वैल्यू बड़ी हो। के आप कहां लगाएंगे, जहां वैल्यू बड़ी होगी। अगर ए की वैल्यू बड़ी है तो ए के साथ लगा देंगे और बी की वैल्यू बड़ी है तो बी के साथ लगा देंगे, क्योंकि कंपेयर कभी भी छोटे बंदे के साथ नहीं होता है। हम लोग अपनी कंपेयर हमेशा बड़े से करते हैं कि हम उससे गरीब हैं, हम उससे पढ़ने में कमज़ोर हैं, हम उससे काले का हैं, हम उससे नाटे हैं, दुनिया भर के तमाम, यानी कि आप कंपेयर इस बात से करते हो और इसी बात को लेकर हम परेशान होते हैं। जब इस बात को लेकर परेशान होते हैं तो इस बात को दिमाग में बिल्कुल बिठा लेंगे कि जो भी कंपेयर होगा, कहे ए बी का कितना परसेंट है या ए बी की तुलना में कितना परसेंट है, कुछ नहीं करना, बस ये सोचना है कि के कहाँ लगेगा, जहाँ पर बड़ा नंबर होगा, जहाँ पर बड़ा नंबर होगा। दूसरा क्वेश्चन कैसे बनते हैं, वो क्वेश्चन ऐसे बन जाएंगे कि कहेगा कि भाई जो ए है वो बी से कितने प्रतिशत ज़्यादा है, ए बी से कितने प्रतिशत ज़्यादा है या ए बी से कितने प्रतिशत कम है। अगर वो क्वेश्चन कह रहा है कि ए बी से कितने प्रतिशत ज़्यादा है, तो ज़्यादा तो तभी वो कह रहा है कितने प्रतिशत ज़्यादा है, कितने प्रतिशत ज़्यादा है, और ज़्यादा है तो यहाँ पर वैल्यू छोटी होनी चाहिए। अगर दस रुपए की चीज़ बारह की हो रही है तभी तो बढ़ोतरी हो रही है, यानी कि इंक्रीज हो रहा है। अगर छोटी चीज़ बड़ी हो रही है, यानी कि दस रुपए की चीज़ अगर बारह की है तभी तो बढ़ोतरी हुई होगी। या ऐसा कभी हो सकता है कि बारह रुपए की चीज़ दस रुपए की हो गई तब भी बढ़ोतरी हो गई, ऐसा कभी हो सकता है? ये तो पॉसिबल ही नहीं है। पॉसिबल क्या है ये कि अगर दस रुपए की चीज़ बारह रुपए की हो रही है तभी बढ़ोतरी हो रही है, और अगर बारह की चीज़ दस की हो रही है तो बढ़ोतरी नहीं हो रही है। यानी कि इस बात को मैं कह सकता हूँ आराम से कि अगर जब भी क्वेश्चन कहेगा कि प्रतिशत इंक्रीजमेंट हो रहा है, कितने प्रतिशत की वृद्धि हो रही है, तो चुपचाप, और ए और बी की बात होगी तो डेटा किसका उठाएंगे, ए और बी का, तो चुपचाप कुछ नहीं करना है कि यहाँ पर छोटी वैल्यू लिख देनी है और यहाँ पर बड़ी वैल्यू लिख देनी है। आया। और अगर ये क्वेश्चन पूछने लगे कि कितने प्रतिशत की कमी हुई है, तो कमी तभी होगी जब, कमी कब होगी, जब यहाँ पर बड़ी वैल्यू लिखी हो और यहाँ पर छोटी वैल्यू लिखी हो। यानी कि जब भी क्वेश्चन ऐसा कहने लगे कि ए और बी में कितने प्रतिशत की कमी हुई है, तो यहाँ पर कमी हुई है तो यहाँ पर बड़ी वैल्यू लिख देना और यहाँ पर छोटी वैल्यू लिख देना, और कितना प्रतिशत का इंक्रीजमेंट हुआ है वो आप चेक कर सकते हैं। क्लियर हुआ? अब एक दो क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम, ठीक है। अब एक दो क्वेश्चन निपटाएंगे तो और ज़्यादा क्लियरिटी आएगी। चलिए देखिए ये क्वेश्चन है, कह रहा है यदि भोजन पर खर्च नौ हज़ार है, यदि भोजन पर खर्च नौ हज़ार है तो शिक्षा पर खर्च कितना है। तो भोजन पर खर्च नौ हज़ार है तो आपको डेटा देखना पड़ेगा कि भोजन पर खर्च कितना है। तो आपने अभी जो क्वेश्चन देखा था, जो भोजन पर खर्च किया था उन्होंने तीस परसेंट किया था। कितना किया था? तीस परसेंट किया था, और तीस परसेंट की वैल्यू नौ हज़ार है। तीस परसेंट की वैल्यू कितनी है? नौ हज़ार है। अगर मैं यहाँ से एक परसेंट की वैल्यू निकालना चाहूँगा तो कितनी आ जाएगी? तीन सौ आ जाएगी। एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी? तीन सौ आ जाएगी। तो पूछा है शिक्षा पर खर्च कितना। आप एक बार क्वेश्चन को दिखाइए। देखिए क्वेश्चन ये है कि उन्होंने कहा कि भोजन पर नौ हज़ार खर्च करता है। हमारे हिसाब से भोजन पर कर रहा है तीस परसेंट, हमारे हिसाब से भोजन पर कर रहा है तीस परसेंट और तीस परसेंट की वैल्यू नौ हज़ार है, तो हमने निकाला एक परसेंट की वैल्यू तीन सौ। अगर हमारी एक परसेंट की वैल्यू आ गई तो आप, आप हंड्रेड परसेंट की, अगर वो पूछने लगे कि बताओ मैं टोटल कितना कमाता हूँ, तो आप हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकाल देना। पूछने लगे मकान पर किराया कितना खर्च करता हूँ, तो आप बीस परसेंट की वैल्यू निकाल देना। आपसे पूछने लगे बस पर कितना खर्च करता है, तो आप बारह परसेंट की वैल्यू निकाल देना। आपसे पूछने लगे शिक्षा पर कितना खर्च करता है, तो आप अठारह परसेंट की वैल्यू निकाल देना। आपसे पूछे ईंधन पर कितना खर्च करता है, तो आप पंद्रह परसेंट की वैल्यू निकाल देना। आपसे पूछे एक्स्ट्रा खर्चा यानी कि विविध जो कितना खर्चा करता हूं, तो आप पाँच परसेंट की वैल्यू निकाल देना। आपसे ये भी पूछे कि भोजन पर किए खर्च और मकान के किराए पर किए गए खर्च में कितना रुपए का अंतर है, तो तीस परसेंट और बीस परसेंट मतलब दस परसेंट का अंतर है। कितने अंतर है? दस परसेंट का अंतर है, और परसेंट की वैल्यू पता है तीन सौ, तो तीन हज़ार आ जाएगा। नहीं आया?
लेकिन इस सवाल में आपसे पूछा है कि वो बंदा अपना एजुकेशन पे कितना खर्च करता है, तो एजुकेशन पे खर्च करता है अठारह परसेंट। कितना खर्च करता है? अठारह परसेंट। और हमें पता है जो एक परसेंट की वैल्यू तीन सौ है, तो अठारह तिया चौवन सौ इस सवाल का क्या आ जाएगा आंसर। क्लियर हुआ? आप पैटर्न को समझिए कि किस किस पैटर्न से क्वेश्चन बन सकते हैं। ऐसे पचासों क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हमारे पास समय नहीं मिला या हमने प्रैक्टिस नहीं की तो हम बीस में से बीस नहीं ला सकते। आप बीस में से बीस ला सकते हैं, लेकिन आप चीज़ों को समझना पड़ेगा। ठीक है, आगे बढ़िए। ये तो हो गया ना हमारा क्वेश्चन। अगली तरफ कह रहा है ईंधन पर खर्च के भाग का केंद्रीय कोण कितना है। ईंधन पर जो खर्च किया है उसके भाग का केंद्रीय कोण कितना है। तो ईंधन पर खर्च चेक करो कितना है। ईंधन पर जो खर्च किया है पंद्रह परसेंट किया है। आपको पता है दस परसेंट की वैल्यू छत्तीस होती है। दस परसेंट की वैल्यू कितनी होती है? छत्तीस डिग्री होती है। अभी चेक किया था क्योंकि हंड्रेड परसेंट, क्योंकि जो चार्ट होता है वो या तो हंड्रेड परसेंट होता है या तीन सौ साठ डिग्री होता है। तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू तीन सौ साठ डिग्री है तो दस परसेंट की वैल्यू छत्तीस हो जाएगी और पाँच परसेंट की वैल्यू अठारह हो जाएगी। हमसे पूछा ईंधन पर खर्च, और ईंधन पर खर्च है पंद्रह परसेंट, तो पंद्रह परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? चौवन हो जाएगी। ऐसा नहीं ईंधन पर पूछेगा, आपसे शिक्षा का ही पूछ सकता है, वस्त्र का ही पूछ सकता है, मकान के किराए का ही पूछ सकता है, भोजन का ही पूछ सकता है, विविध का ही पूछ सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि ईंधन पर किए खर्च किए गए खर्च और शिक्षा पर किए गए खर्च के बीच कितने त्रिज्यखंड कोण है, कितना त्रिज्यखंड, ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है। तो आपको डरने की आवश्यकता नहीं है। पचास तरीके क्वेश्चन बन सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़िए आप। अगला जो क्वेश्चन है वो कह रहा है यदि ईंधन पर खर्च तीन हजार है तो मकान किराया और शिक्षा खर्च को छोड़कर, ईंधन पर खर्च अभी हमने देखा था पंद्रह परसेंट है। ईंधन पर खर्च कितना था? पंद्रह परसेंट, और पंद्रह परसेंट की वैल्यू थी तीन हजार, तो एक परसेंट की वैल्यू आ गई तुम्हारी दो सौ। कितनी आ गई? दो सौ। ठीक है, पंद्रह परसेंट है तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई? दो सौ। तो उन्होंने कहा मकान के किराया और शिक्षा खर्च को छोड़कर कितना खर्च है, तो मकान का किराया और शिक्षा, चलो चेक करते हैं। देखो ईंधन है पंद्रह परसेंट, ठीक है, मकान का किराया कहाँ है तुम्हारा बीस, और शिक्षा यही तो था, नहीं भोजन और शिक्षा था ना शायद, मकान किराया और शिक्षा था। तो मकान का किराया कितना है बीस परसेंट, शिक्षा कितना है अठारह परसेंट, तो बीस और अठारह कितना परसेंट? अड़तीस परसेंट। कह रहा अड़तीस परसेंट को छोड़ दो, मतलब इस खर्चे को छोड़ दो। भाई टोटल हमारा तो हंड्रेड परसेंट है, हंड्रेड परसेंट में अड़तीस परसेंट को छोड़ दो, कितना बचता है? बासठ परसेंट। यानी और हमें पता है बासठ और एक परसेंट की वैल्यू कितनी है? दो सौ, तो बासठ गुणे दो सौ कितना हो जाएगा? एक सौ चौबीस डबल, यानी कि बारह हजार चार सौ। बारह हजार चार सौ कहाँ दे रखा है? ये दे रखा है ऑप्शन में। ये तो ईंधन पर खर्च तीन हजार था और ईंधन पर खर्च हमारे हिसाब से कितना था? पंद्रह परसेंट, तो पंद्रह परसेंट की वैल्यू तीन हजार थी, तो एक परसेंट की वैल्यू दो सौ। उन्होंने ये कहा कि मकान के किराया और ईंधन, मकान के किराया और शिक्षा खर्च को छोड़ दिया जाए तो कुल कितना खर्चा करता है? भाई मकान का किराया था बीस परसेंट और शिक्षा था अठारह परसेंट, यानी कि अड़तीस परसेंट को छोड़ दिया जाए तो वो बंदा बासठ परसेंट खर्च करता है और एक परसेंट की वैल्यू दो सौ है तो बासठ गुणे दो सौ सवाल का क्या आ जाएगा आंसर। ठीक है, आगे बढ़िए।
देखिए ये क्वेश्चन कह रहा है यदि भोजन पर खर्च की, यदि भोजन पर खर्च की प्रतिशतता वस्त्र, शिक्षा और ईंधन का खर्च की कुल प्रतिशतता का एक्स परसेंट है। यहाँ पर लगाना है आपको फूड, यहाँ पर क्या लगाना है? फूड। भोजन पर खर्च की प्रतिशतता, वस्त्र मतलब क्लोथ, शिक्षा मतलब एजुकेशन, और ईंधन, ईंधन को फ्यूल कह लो, एफ यू ई एल, ठीक है। इन पर किए गए खर्च की कुल प्रतिशतता का कितना परसेंट है? एक्स परसेंट। कितना परसेंट है? X percent. तो फिर से वही बात आ गई, देखो कि मैंने वो कितना परसेंट है, तो आपको ये बात पता होती कि एक्स कहाँ लगाना है, नहीं लगाना है, टेंशन नहीं लेना। हमको पता है जब भी कंपेयर होती है बड़े वाले नंबर के साथ होती है। मैं एक्स वहीं लगाता, मेरे को पता नहीं, अगर क्वेश्चन से क्लियर नहीं हो पा रहा है, मैं एक्स वहीं लगाता जहां पर क्या होता है, वैल्यू बड़ी होती। चलो चेक करते हैं फूड की वैल्यू कितनी है। जो फूड है यानी कि भोजन, वो कितना है? तीस। कितना है? तीस। जो क्लोथ हैं वो हैं बारह, एजुकेशन है अठारह, और जो फ्यूल है पंद्रह। यही है का कितना परसेंट? एक्स परसेंट, एक्स बटा सौ। पेज को खाली कीजिए, ठीक, ये वैल्यू है। तो ये वाली पता होती या नहीं होती दिक्कत नहीं है। हम क्या करते, ये वाली वैल्यू बड़ी वाले के साथ ही लगाते। चलो चेक करते हैं, तीस है, बारह अठारह तीस पैंतालीस हो गए, इंटू एक्स बटा सौ, एक्स बटा सौ आया। जो एक्स आया वो कौन से नंबर के साथ आया? बड़े वाले के। मैं भूल जाऊं, कुछ भी हो जाए, मैं एक्स, मैं इस बात को नहीं पता होता, कुछ भी नहीं पता होता, मैं एक्स हमेशा यही लगाता, क्योंकि कंपेयर होती है हमेशा बड़े वाले के साथ। मैं कभी अपनी कंपेयर नहीं करूंगा कि मैं उस बिल्कुल जो गरीब है मैं उससे अमीर हूं। मैं हमेशा, हम क्या आप क्या सब एक ही बात कंपेयर करते हैं, जो अमीर है वो उस बात से कंपेयर करते हैं कि भाई मैं उससे गरीब हूं, मैं उससे गरीब हूं, ठीक है। तो यहां से एक्स का मान निकालेंगे, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह तीन पैंतालीस, तो एक्स बराबर दो सौ बटे तीन, और दो सौ बटे तीन क्या हो जाएगा? छियासठ सही दो बटे तीन। मेरा इस क्लास में ना आपको कैलकुलेशन कराने का फोकस है, ना आपको कुछ, मैं सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट पढ़ाना चाह रहा हूँ कि इन कॉन्सेप्ट को अगर आपने ध्यान कर लिया तो आपके बीस नंबर पक्के। मैं सिर्फ आपके बीस नंबर पक्के चाहता हूँ कि आपके बीस नंबर पक्के हो जाएं। और इस बार पैट में अगर आपके पिचहत्तर से नीचे नंबर आ रहे हैं, अगर आपके नंबर पिचहत्तर से नीचे आ रहे हैं इस बार पैट में, तो यकीन मानो आप आने वाली वैकेंसी में नंबर कोई भी वैकेंसी में फॉर्म फिल नहीं कर सकते। इस बार सत्तर बीस लाख बच्चे थे और बीस लाख बच्चे थे तो आपकी जो लेखपाल की मेरिट गई थी, एक ही पेपर दे पाए थे, चौंसठ गई थी, और सप्लाई इंस्पेक्टर की जो मेरिट गई थी छियासी, छियासी गई थी। सप्लाई इंस्पेक्टर में उन्हीं ने फॉर्म डाला था जिनके छियासी थे। अब सोचो इस बार तो सैंतीस लाख हैं, इस बार सैंतीस लाख बच्चे हैं, और अगर आपके पिचहत्तर से नीचे नंबर आते हैं तो यकीन मानो आप कोई भी फॉर्म फिल नहीं कर सकते, ठीक है। तो आपको ये बीस नंबर हर कीमत पर पक्के करने होंगे, यहाँ पर कोई चांस मत छोड़ना। जीएस में आप ज़्यादा स्कोर नहीं कर सकते, ये स्ट्रॉन्ग नंबर होते हैं, यहाँ पर आप बीस में से बीस ला सकते हैं डीआई में, ठीक है। और ये क्लास आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रही है। आगे बढ़िए, ये तो हो गया ना, ये मकान किराया, वस्त्र और ईंधन पर खर्च की प्रतिशतता, कुल प्रतिशतता, भोजन पर खर्च की प्रतिशतता कितनी अधिक है। मुझे कुछ नहीं करना है ना, मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। वो कर कितनी अधिक है, तो अगर अधिक की बात हो रही है तो यहाँ पर वैल्यू स्मॉल वाली लिखूंगा और यहाँ पर वैल्यू बड़ी वाली लिखूंगा, तभी प्रतिशत वृद्धि होगी, अदरवाइज प्रतिशत वृद्धि नहीं होगी। एक तरफ मकान किराया, वस्त्र और ईंधन, एक तरफ house rent plus cloth plus fuel, एक तरफ ये चीजें आ जाएंगी कि प्रतिशतता, कुल प्रतिशतता जो होगी भोजन पर प्रतिशतता की, एक तरफ फूड आ जाएगा, एक तरफ फूड आ जाएगा। तो मुझे देखो ये बात दिख रहा है कि फूड प्रॉब्लम यहां पर है कि इनकी और इनका कंपेयर होना है, ये समझ नहीं आ रहा है कहां पर है। फूड की वैल्यू 30 थी तो यहां पे लिख लूंगा 30, और इन पे, आ, इसमें हाउस रेंट पे था 20 शायद, और तुम्हारा क्लोथ पे था 12 और फ्यूल पे था 15, ऐसे था ना, ठीक है। तो बस मुझे नहीं करना कि आंसर क्या आएगा, 20 और 12, 32 और 15, 47, ये परसेंटेज निकाल दूंगा, आंसर आ जाएगा। कंफ्यूजन यहाँ पर था ना कि क्या करूं, पैंतीस से वृद्धि कैसे होगी, बस क्लियर हो गया, मुझे पता ही नहीं कहाँ पर क्या करना है। वैल्यू तो लिखनी पड़ेगी इनकी और इसकी, प्रतिशत अगर वृद्धि की है तो छोटी वैल्यू से बड़े की तरफ, और यही कहता कितने प्रतिशत की कमी हुई है, तो मैं चुपचाप 47 से 30 की तरफ चला जाता। गॉट it, ठीक है, आगे बढ़ो। देखिए अगला जो क्वेश्चन है, अगला जो क्वेश्चन इन्होंने क्या कर रखा है इस क्वेश्चन में कि आपके सब्जेक्ट यानी कि टोटल सब्जेक्ट, आपको इसको थोड़ा छोटा करूं, chemistry, physics, maths, geography, history और अदर्स, इसमें डिवाइड कर रखा है। देखिए परसेंटेज में दे रखा है तो परसेंटेज में कितना होगा, बिना जोड़े बताओ, 100% होगा। डिग्री में होता तो कितना होता, 360 डिग्री होता। परसेंटेज कितना है 100%, डिग्री में कितना है 360। यहाँ पर भी विभिन्न विभिन्न प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं। मैं क्वेश्चन बिल्कुल नहीं कराने जा रहा, मैं सिर्फ आपको पैटर्न समझाने जा रहा कि आप इस पैटर्न को जो मैंने अभी समझाया उसका यूज करके कैसे, आपको पता है 100% की वैल्यू 360 डिग्री होगी, 100% की वैल्यू 360 डिग्री होगी, 10% की वैल्यू 36 डिग्री होगी। भाई इसका ही पूछ सकता है, इसका ही पूछ सकता है, इसका ही, किसी का ही पूछ सकता है, इन दोनों का डिफरेंस पूछ सकता है, दो का सम भी पूछ सकता है, ये भी पूछ सकता है कि केमिस्ट्री और मैथ्स मिला के कुल कितना त्रिज्यखंड कोण बना, तो 30% और 15% 45% की वैल्यू निकाल देंगे, और 10% की वैल्यू 36 डिग्री है, 45% की वैल्यू निकाल देंगे। ये भी पूछ सकता है कि गणित में रसायन से क-, कितने परसेंट ज्यादा नंबर प्राप्त किए, तो प्रतिशत वृद्धि भी निकाल सकते हैं, प्रतिशत कमी भी निकाल सकते हैं। इसी प्रकार के क्वेश्चन मिलेंगे और इन पे काम कर सकते हैं। इन बातों को ध्यान रखें। आगे बढ़िए, हम इस सवाल में क्वेश्चन को नहीं कराने जा रहे हैं, सेम ही क्वेश्चन होंगे जब भी कराए हैं। ये डिग्री में दे रखा है, ये डिग्री में दे रखा है, ये डिग्री में दे रखा है तो कितने डिग्री होगा, 360 डिग्री होगा। डिग्री कितना होगा, 360 डिग्री होगा। क्या इस सवाल को बैठ के चेक करूं, क्या इस सवाल को बैठ के चेक करूं कि कितनी डिग्री होगा? नहीं, मैं सवाल को चेक करने नहीं जा रहा हूं कि कितनी डिग्री होगा, मुझे पता है ये 360 डिग्री होगा। कितने होगा, 360 डिग्री होगा। मैं 360 डिग्री इस सवाल का आंसर लगा, 360 डिग्री होगा। अरे क्या हो गया, ठीक है, 360 डिग्री होगा। तो मैं क्या जोड़ने जाऊं कि पूरे बैठू जोड़ के भाई कितना हो गया? ना, मुझे पता है कितने डिग्री होगा, 360 डिग्री होगा। वो कहने लगता कि बताइए कि इसको नहीं कहा, इसको नहीं कहा, और बताइए कि भोजन पर कितने डिग्री खर्च किया है। टेंशन नहीं, हमें पता है कि टोटल कितना है 360, और इसको नहीं देखा तो यहां से यहां तक का तो जोड़ सकते हैं, जब जो कि 120 है तो यहां पर बचेगा 240 और घटा देंगे 120, क्योंकि टोटल कितना होगा, टोटल तो 360 डिग्री होगा। अगर टोटल 360 डिग्री है तो किसी भी को छुपा सकता है। एक क्वेश्चन ऐसा बन सकता है कि भैया इसको छुपा लिया, कभी हो सकता है शिक्षा को छुपा लिया, अब मान लो इस शिक्षा को छुपा लिया उन्होंने, इसको कह दिया, तो हमें पता है टोटल कितना है 360। चलो चेक करते हैं, 120 ये है और 20 ये है, कितना हो गया 140, 140 और 60 ये 200 हो जाएगा, 200 और चौवन ये है दो सौ चौवन हो जाएगा, दो सौ चौवन और 36 कितना हो जाएगा 290 हो जाएगा। तो टोटल कितना आया 290। अगर दो तीन सौ साठ में से 290 घटा देंगे तो कितना बचा 70। तो यहाँ पे लिख देता मैं, क्वेश्चन बन सकते हैं। आपसे परसेंटेज वैल्यू पूछ सकती है, आपसे ये पूछ सकता है कि शिक्षा पर कितने प्रतिशत खर्च किया। क्वेश्चन क्या बन सकता है कि शिक्षा पर कितने प्रतिशत खर्च किया, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, शिक्षा पर कितने प्रतिशत। यहां पर दो प्रकार से क्वेश्चन निकाल सकते हैं। आपने अभी थोड़ी देर पहले देखा कि प्रतिशत से हम डिग्री निकाल रहे थे, प्रतिशत से डिग्री निकाल रहे थे, वैसे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। और आपको दूसरा तरीका क्या है परसेंटेज निकालने का, यहाँ वो ये रहेगा, ये रहेगा, बोले एजुकेशन पे कितना परसेंट खर्च किया है, तो एजुकेशन पे कितना परसेंट खर्च किया है इसे निकालने के लिए बोले नंबर कितने आए 70, कितने में से आए 360 में से गुणा 100। हाई स्कूल वाला फंडा अपनाइए, और हाई स्कूल वाला फंडा जो हम परसेंटेज निकालना सीखे थे वो फंडा हम कभी नहीं बोलते हैं। हमें पता है वो हमने कैसे परसेंटेज निकाली थी, हमने निकाली थी भाई हमारे नंबर कितने आए 330, कितने में से आए 600 में से गुणा 100। ये प्रतिशत का तरीका हम कभी नहीं भूलते हैं, तो इस तरीके को यहाँ क्यों भूलें। अगर हम क्वेश्चन दो तरीके से निकाल सकते हैं, हमें पता है 10% की वैल्यू 36 डिग्री है, यहां से भी निकाल सकते हैं कि 70 डिग्री की वैल्यू कितनी होगी, कितने परसेंट में होगी। और ये ना चाहें हम तो इसको और भी आसान तरीके से ऐसे कर सकते हैं। बोले पूछे भोजन पे कितने परसेंट खर्च किया है, तो भोजन पे किया है 120, कितने में से किया है 360 और गुणा 100। इस सवाल का सॉल्यूशन आंसर करके निकाल सकते हैं। बचत पे कितना परसेंट, मकान पे, वस्त्र पे, अन्न पे। आपसे ये भी पूछ सकता है कि भोजन और शिक्षा, भोजन और शिक्षा पर खर्च किए गए, भोजन और शिक्षा पर जो खर्च हुआ है वो उसके बीच का डिफरेंस कितना परसेंट है। तो भाई भोजन पर खर्च किया है 120 डिग्री, शिक्षा पर किया है 70 डिग्री, इन दोनों का बीच का डिफरेंस कितना है 50। और पर 50 डिग्री में पूछे तो 50 और परसेंट में पूछे तो भाई 50 खर्च किया है 360 में से गुणा 100। ये सवाल का भी आ जाएगा आंसर। क्लियर हुआ? आगे बढ़ो।
अब देखिए यहाँ पे भोजन खर्च और बचत का अनुपात पूछा है, भोजन खर्च और बचत का अनुपात पूछा है। आओ, भोजन खर्च कितना भैया? 120, बचत कितनी है भैया? 60। तो अनुपात आ गया क्या आया? 2 और 1। किसी का भी अनुपात पूछ सकता है, कुछ भी पूछ सकता है, क्या दिक्कत है भाई? तरीका आना चाहिए ना हमको, हर क्वेश्चन थोड़ा ना करते रहेंगे, दुनिया के सारे क्वेश्चन थोड़े ना कर, तरीका आना चाहिए, आप तरीके को समझो, ठीक है। हर प्रॉब्लम से सॉल्व कर, हर प्रॉब्लम को सॉल्व करना आना चाहिए। आपका पैटर्न ये आना चाहिए कि सारी प्रॉब्लम फेस करके देखेंगे, सारी प्रॉब्लम फेस करके नहीं देखनी है, ठीक है। हर प्रॉब्लम से लड़ना आना चाहिए, कैसे लड़ूंगा कैसे निकलूंगा ये आना चाहिए। ऐसा नहीं कि सारी प्रॉब्लम ला भाई, सबको प्रॉब्लम, सारी बीमारियां दे, एक खतरनाक बीवी दे जो 24 घंटे लड़ती रहे, सब इस चीज़ें सब थोड़ी चेक करने बैठेंगे। आगे बढ़ो, देखिए अब कह रहा है शिक्षा पर खर्च मकान खर्च से 1600 रुपये अधिक है, तो भोजन पर खर्च, शिक्षा पर खर्च और मकान खर्च यानी एजुकेशन और हाउस रेंट के जो बीच है वो 1600 रुपये का डिफरेंस है, ऐसा ही है। तो पूछा है भोजन पर कितना खर्चा है, यानी कि आपसे फूड पर पूछा है। तो हमें ये डेटा होगा, ये डेटा कहाँ से उठाना पड़ेगा? घर से थोड़े ना लाएंगे, ये डेटा कहाँ से उठाना पड़ेगा? डेटा आपको ग्राफ से उठाना पड़ेगा। एजुकेशन और हाउस रेंट पे चेक कीजिए, एजुकेशन में भाई कितना है, एजुकेशन पे है 70 और हाउस रेंट पे कितना है भाई, ये देखो, दिखाओ, हाउस रेंट ये है मकान, कितना 54, कितना है 54 डिग्री। तो 70 डिग्री में से 54 डिग्री जाएगा, कितना डिग्री बचेगा? 16 डिग्री। और 16 डिग्री की वैल्यू अगर 100 है तो एक डिग्री की वैल्यू 100 आ जाएगी। अगर 16 डिग्री की वैल्यू 1600 है तो एक डिग्री की वैल्यू 100 आ जाएगी। और आपसे पूछा है फूड पे कितना खर्च किया है, तो फूड पे किया है 120 डिग्री और 120 डिग्री हमें पता है कि एक डिग्री का जो मान है वो 100 है, तो कितना खर्च आ जाएगा? 12,000 आ जाएगा। बचत का अलग पूछ सकता है, अदर दुनिया भर के तमाम क्वेश्चन बन सकते हैं, तो आप सारे क्वेश्चन करने मत बैठो, सिर्फ और सिर्फ मैं बार बार कह रहा हूं, आप सिर्फ पैटर्न को समझ लीजिए, ठीक है। आगे बढ़ो, ये तो हो गया ना। ये वाला क्वेश्चन देखो, यदि मासिक आय छत्तीस हजार रुपए है तो वार्षिक बचत कितनी होगी? मासिक आय, मासिक आय का मतलब 360 डिग्री। भाई क्वेश्चन डिग्री में दे रखा है ना, तो मासिक आय हमारे हिसाब से कितनी है? 360 डिग्री, और 360 डिग्री की वैल्यू छत्तीस हजार है, तो एक डिग्री की वैल्यू देखो छत्तीस तीस सौ आ जाएगी। कितनी आ जाएगी? 100 आ जाएगी। तो वार्षिक बचत पूछी है और आपसे बचत पूछी है मतलब सेविंग पूछी है, तो सेविंग आप चेक करो 60 डिग्री है, चलो चेक करो सेविंग कितनी है? 60 डिग्री है, तो सेविंग 60 डिग्री है, तो 60 गुणे 100, ये मंथली इनकम थी, ये इनकम काहे की थी? मंथली। तो जो सेविंग है ये भी मंथली आई है, ये सेविंग है ये मंथली आई है, यानी कि वो 6000 रुपए मंथली बचाता है, 6000 रुपए मंथली बचाता है। और आपसे मंथली नहीं पूछा है, आपसे पूछा है कि ईयरली यानी कि एक साल में कितना कमाता है, तो 6000 रुपए अगर मंथली कमाता है तो 12 से गुणा करके बारह बहत्तर हजार रुपए सालाना यानी कि वार्षिक कमाता है। क्लियर हो पा रहा है? आगे बढ़िए, नेक्स्ट देखिए, एक क्वेश्चन अलग क्वेश्चन है, इन्होंने ये डिग्री का, मैंने बार बार क्वेश्चन लिए हैं कि आपको सिर्फ समझाने के लिए, किराए का 90 डिग्री, भोजन का 108 डिग्री, दुनिया भर के तमाम क्वेश्चन बन सकते हैं। ठीक है, हम फिलहाल क्वेश्चन नहीं करेंगे, हम क्या करेंगे, सिर्फ पैटर्न को समझेंगे। ये आपसे जितने भी मैंने जो बताए पाई चार्ट से रिलेटेड क्वेश्चन जितने बताए आप इनको तैयार कर लो, इन कॉन्सेप्ट को समझ लो, आपका पाई चार्ट से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं छूटेगा। और मैं बार बार बोल रहा हूँ, चाहे पाई चार्ट हो या लाइन ग्राफ हो, बार ग्राफ हो, कुछ भी हो, आप दिमाग में रखना सिर्फ कॉन्सेप्ट कैसे होता है। कॉन्सेप्ट को तरीका समझो, सवाल करने से ज़्यादा फोकस करना चाहिए कॉन्सेप्ट को समझने। ऐसा नहीं कि जो आपने सवाल किए वही करने आ रहे हैं, अगला क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा दिया, वैल्यू चेंज कर दी तो कैसे करोगे, दिक्कत हो जाएगी। आगे बढ़ो तुम। हाँ हाँ, इसमें देखो टोटल को जोड़ोगे बचत का पूछ लेगा। मैंने जैसे क्वेश्चन कहा था कि टोटल को जोड़ोगे बचत का नहीं दे रखा है कि भाई जब बचत कितने डिग्री है निकाल देंगे कितनी डिग्री है, इसमें से 360 में से घटा देंगे, क्या दिक्कत है। आगे बढ़ो, ये आ गया तुम्हारा नेक्स्ट। ये देखो इन्होंने क्या दे रखा है, ये दे रखा है खाद्यान्न उत्पादन हजार टन में, यानी कि ये दस हजार टन, बीस हजार टन, तीस हजार टन, चालीस हजार टन। ये इसका मतलब क्या है कि 1980 में कितने हजार टन का उत्पादन हुआ है, तीस हजार टन का। और मैं एक बात आपको बताऊं, इसकी आवश्यकता नहीं पड़ती है, चाहे ये टन में हो, किलोमीटर हो, लाख मीटर हो, कुछ भी हो, आप बस इस वैल्यू पर ध्यान रखना। आपके जिस जिस नंबर में ये वैल्यू दे रखी होगी उसी नंबर में क्वेश्चन दे रखा होगा। आपसे क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं, 1980 के खाद्यान्न उत्पादन तीस हजार टन हुआ था, मैं सिर्फ तीस बोलूंगा, नहीं बोलूंगा तीस हजार टन, क्योंकि ऑप्शन भी ऐसे मिलेंगे। उन्नीस सौ इक्यासी में कितने हजार टन, पैंतीस, लेकिन मैं सिर्फ पैंतीस हजार टन नहीं बोलूंगा, सिर्फ बोलूंगा पैंतीस। उन्नीस सौ बयासी में बीस, उन्नीस सौ तिरासी में पच्चीस, उन्नीस सौ चौरासी में पंद्रह और उन्नीस सौ पिचासी में तीस। आपसे क्वेश्चन कैसे पूछेगा कि निम्न में से, उपरोक्त में से कौन सी साल में सबसे ज्यादा खाद्यान्न उत्पादन हुआ है? सबसे ज्यादा खाद्यान्न उत्पादन, भाई साफ साफ दिख रहा है कि सबसे ज्यादा खाद्यान्न उत्पादन उन्नीस सौ इक्यासी में हुआ है, पैंतीस हजार टन। मैं सिर्फ पैंतीस की बात करूंगा क्योंकि जो वैल्यू सबके लिए बराबर है ना, चाहे पैंतीस किलो हो, चाहे पैंतीस ग्राम हो, चाहे पैंतीस हजार टन हो, चाहे पैंतीस करोड़ टन हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि जो वैल्यू है वो सबके लिए बराबर है। तो मेरे से क्वेश्चन पूछेगा कि उन उपरोक्त में से कौन सी साल में सबसे ज्यादा खाद्यान्न उत्पादन हुआ है, तो उन्नीस सौ इक्यासी। उपरोक्त में से कौन सी साल में सबसे कम खाद्यान्न उत्पादन हुआ है, तो सबसे कम खाद्यान्न उत्पादन कहां हुआ है, उन्नीस सौ चौरासी। उन्नीस सौ चौरासी में। ऐसे पूछ लेगा, देखो सबसे पहली अगर उन्नीस सौ अस्सी की बात करें तो उन्नीस सौ अस्सी में वृद्धि हुई है कमी हुई है हमको नहीं पता। उन्नीस सौ अस्सी में वृद्धि हुई है क्योंकि उन्नीस से उन्नीस सौ अस्सी से पहले का डेटा नहीं पता, तो आपको नहीं पता उन्नीस सौ अस्सी से पहले क्या रहा था, उन्नीस सौ उन्यासी में आपको नहीं पता क्या रहा था। आप ये बता सकते हैं कि उन्नीस सौ इक्यासी में वृद्धि हुई है, उन्नीस सौ बयासी में पिछली वर्ष की अपेक्षा कमी हुई है, और उन्नीस सौ तिरासी में पिछली वर्ष की अपेक्षा वृद्धि हुई है, और उन्नीस सौ में पिछली वर्ष की अपेक्षा कमी हुई है और उन्नीस सौ पिचासी में पिछली वर्ष की अपेक्षा वृद्धि हुई है। आप ये बता सकते हैं, आप ये 1980 का डेटा नहीं बता सकते, आप उन्नीस सौ डेटा, 1980 के पहले का डेटा नहीं बता सकते कि 1980 से पहले क्या रहा है। हमें नहीं पता 1980 से पहले क्या रहा है, बस हमको ये बात पता है जो 1980 का डेटा 30 है और 1981 का डेटा 35 है, यानी कि 1981 में वृद्धि हुई है। उन्नीस सौ बयासी में कमी हुई है, उन्नीस सौ तिरासी में फिर वृद्धि हुई है, उन्नीस सौ चौरासी में फिर कमी हुई है, उन्नीस सौ पिचासी में फिर वृद्धि हुई है। आपसे पूछ सकता है ये कि बताइए 1980 से लेके उन्नीस सौ पिचासी कितने साल हो गए? छह। देखो एक दो तीन चार पाँच छह, उन्नीस सौ अस्सी से लेके उन्नीस सौ पिचासी तक का औसत उत्पादन कितना है? औसत उत्पादन पूछेगा, चिंता नहीं है। तीस और पैंतीस पैंसठ और बीस पिचासी पैंतीस एक सौ दस, एक सौ दस और पंद्रह हो जाएगा तुम्हारा एक सौ पच्चीस और तीस एक सौ पचपन। टोटल कितना आया? एक सौ पचपन। और भाई साहब एवरेज बताना है तो छह साल है, छह से भाग कर देंगे। एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है, क्वेश्चन क्या क्या तरीका बन सकता है, क्वेश्चन के तरीके पर फोकस करेंगे, इधर उधर की बातों पर फोकस नहीं करेंगे। अगला क्वेश्चन ये बन सकता है कि बताइए उपरोक्त में से कितनी सालें ऐसी हैं, कितने वर्ष ऐसे हैं जिनमें पिछले वर्ष की अपेक्षा बढ़ोतरी हुई है, पिछले वर्ष की अपेक्षा बढ़ोतरी हुई है। तो एक तो यहां पर हुई है, यहां पर बढ़ोतरी हुई है, यहां पर बढ़ोतरी हुई है और यहां पर बढ़ोतरी हुई है। तो कितनी साल ऐसी हैं जहां बढ़ोतरी हुई? तीन। देखो यहां पर बढ़ोतरी हुई है पिछले साल की अपेक्षा, यहां पर बढ़ोतरी हुई है और यहां पर बढ़ोतरी। तो तीन साल ऐसी हैं, यानी कि तीन वर्ष ऐसे हैं जिसमें पिछले वर्ष की अपेक्षा बढ़ोतरी हुई है। आपसे क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि निम्न में से कौन कितने साल ऐसे हैं जिनमें पिछले अपेक्षा की वर्ष और उत्पादन कम था, पिछले वर्ष की अपेक्षा उत्पादन कम था। तो हमें पता है उत्पादन कहां कहां कम था, चेक करो। यहां पर कम था और यहां पर कम था। कितने साल हैं? दो। कितने साल हैं? दो। यहां पर कमी हुई है और तो दो साल ऐसे हैं जिनमें उत्पादन कम हुआ है और तीन साल ऐसे हैं जिनमें उत्पादन बढ़ा है। क्लियर हुआ? और क्या पूछ सकता है? और ये क्वेश्चन बन जाएगा कि उपरोक्त में से कौन से साल में सबसे ज्यादा प्रतिशत वृद्धि हुई है, सबसे ज्यादा प्रतिशत, उसको बंद करो फैन को, सबसे ज्यादा प्रतिशत वृद्धि हुई है। आप ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि उपरोक्त में से किस साल में सबसे ज्यादा प्रतिशत वृद्धि हुई है। हमें बताना है भाई ये वाली वैल्यू हुई है ये 30 से 35 हुई है, 30 से 35, यहां पर तो वृद्धि हुई नहीं है और यहां पर हुई है 20 से 25, 20 से 25, यहां पर भी कमी हुई है और यहां हुई है 15 से 30। तो आपको ये परसेंटेज बहुत अच्छे से देखना आना चाहिए कि भाई 15 की वैल्यू 30 हो गई, 100% इंक्रीजमेंट हुआ है, यानी कि उन्नीस सौ पिचासी में सबसे ज्यादा वृद्धि हुई है। सबसे ज्यादा कमी से भी रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकता है, सबसे ज्यादा वृद्धि से भी पूछ, पूछ सकता है, दोनों क्वेश्चन। आपसे ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि निम्न में से ऐसी कितने वर्ष हैं जिनका उत्पादन, निम्न में से ऐसे कितने वर्ष हैं जिनका उत्पादन औसत उत्पादन से ज़्यादा रहा है, औसत उत्पादन से ज़्यादा रहा है। अभी हमने थोड़ी देर पहले चेक किया जिनका औसत उत्पादन आया था एक सौ पचपन बटे छः, एक सौ पचपन बटे छः। तो अगर मैं इसको भाग करूंगा तो छः दूनी बारह बचे तीन, पैंतीस हो जाएंगे, छः पंजे तीस, पचास बचे और छः, छः पंजे तीस और छः अट्ठे अड़तीस, ऐसा आ जाएगा नंबर। तो ऐसा उत्पादन कितने हैं जिनका औसत उत्पादन 25.8 से। क्वेश्चन ये रहेगा कि निम्न में से कितने वर्ष ऐसे हैं जिनका उत्पादन औसत उत्पादन से ज्यादा रहा है। तो औसत उत्पादन पहले निकालना पड़ेगा और औसत उत्पादन है 25.8। तो एक तो ये साल है 25 पॉइंट से ज्यादा है, दूसरी ये है 25 से ज्यादा है, ये क्या है नहीं है, ये भी 25 ही है, ये भी कमी है, ये ज्यादा है। तो ऐसे कितने वर्ष हैं जिनका उत्पादन औसत उत्पादन से ज्यादा है? तो तीन, जे, ये और ये। दूसरा क्वेश्चन रिटर्न करके ये पूछ सकता है कि कितने वर्ष ऐसे हैं जिनका उत्पादन औसत उत्पादन से कम है, तो ये भी औसत उत्पादन से कम है, ये भी औसत उत्पादन से कम है, ये भी औसत उत्पादन से कम है। आपसे क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है निम्न में से उन्नीस सौ चौरासी, ऐसे मैं क्वेश्चन बोलूं कि उन्नीस सौ बयासी और उन्नीस सौ चौरासी का डेटा, उन्नीस सौ बयासी यानी कि बीस और उन्नीस सौ चौरासी यानी कि पंद्रह, उन्नीस सौ बयासी और उन्नीस सौ चौरासी में हुए औस-, हुए उत्पादन, उन्नीस सौ बयासी और उन्नीस सौ चौरासी में जो कुल उत्पादन हुआ है वो निम्न में से किस वर्ष के बराबर है? तो भाई उन्नीस सौ बयासी में बीस और उन्नीस सौ चौरासी में पंद्रह, यानी कि इन दोनों सालों को जोड़ दिया जाए, इन दोनों वर्षों को जोड़ दिया जाए तो आ जाता है पैंतीस। कितना आ जाता है? पैंतीस। तो पैंतीस ही कौन से वर्ष के बराबर है? ये उन्नीस सौ इक्यासी के बराबर है। उन्नीस सौ इक्यासी के विभिन्न प्रकार के क्वेश्चन बन जाएंगे, टेंशन मत लेना, डरने की बात नहीं है। आपको डेटा देखना आना चाहिए। आपका सीधा मतलब ये होना चाहिए कि चाहे पाई चार्ट हो, चाहे लाइन ग्राफ हो, चाहे बार ग्राफ हो, कुछ भी हो, मैं सिर्फ डेटा को देख पाऊं कि डेटा कैसे कन्वर्ट होता है, मैं सिर्फ डेटा को देख पाऊं। और आपका सीधा फोकस होना चाहिए कि डेटा को कैसे देखेंगे। आपका मतलब नहीं कि कुछ मैं बता रहा हूं ना कि कैसे कैसे बन सकते हैं, इससे ज्यादा बाहर नहीं जा रहा है, ठीक है। और आपको अगर अपनी जिंदगी का मतलब कि डिस्टर्ब करनी है तो करते रहो। बीस नंबर आराम से डीआई पर आ सकते हो, इन बातों पे जो बातें बताई इन पे गौर फरमाओगे तो ठीक है। इसी प्रकार को चलो क्वेश्चन देख लेते हो दो चार। ये कह रहा है उन्नीस सौ बयासी और उन्नीस सौ चौरासी में खाद्यान्न के उत्पादन का योग किस वर्ष के उत्पादन के बराबर है? अभी मैंने क्वेश्चन कराया था उन्नीस सौ बयासी में हुआ था तुम्हारा बीस और उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था पंद्रह, कितना हो गया था पैंतीस, किस वर्ष के बराबर था? उन्नीस सौ इक्यासी के बराबर था, ठीक है। दुनिया भर के तमाम क्वेश्चन बन सकते हैं, आप क्वेश्चन पे ना जाओ, आप पैटर्न को समझो कि किस किस पैटर्न से क्वेश्चन बन सकते हैं और मैं कैसे इनको हैंडल कर पाऊंगा। आगे बढ़िए, कह रहा है कि उन्नीस सौ इक्यासी और पिचासी में खाद्यान्न के उत्पादन का अंतर कितना है। उन्नीस सौ इक्यासी और उन्नीस सौ पिचासी के खाद्यान्न का अंतर पूछा है। चलो चेक करते हैं उन्नीस सौ इक्यासी में भाई कितना है। उन्नीस सौ इक्यासी में जो डेटा है वो है पैंतीस, कितना है पैंतीस, और उन्नीस सौ पिचासी में कितना है तीस, कितना है तीस, यानी कितना है पांच। लेकिन ये पांच नहीं है, ये पांच हजार टन है, क्योंकि ये वैल्यू दे रखी है खाद्यान्न हजार उत्पादन टन में, तो ये पांच नहीं है, ये पांच हजार टन है, पांच हजार टन है, पांच हजार टन है। क्वेश्चन को देखो, देखो पांच सौ टन भी दे रखा है ऑप्शन, लेकिन हमें क्या लगाना है पांच हजार टन। हालांकि आवश्यकता पड़ती नहीं है आपकी, लेकिन इस क्वेश्चन को दे रखा तो हमें तो पता है ना ये पांच नहीं है, ये पांच हजार टन है, पांच हजार टन है। ठीक है, आगे बढ़िए। अगला जो क्वेश्चन है कह रहा है उन्नीस सौ चौरासी की तुलना में उन्नीस सौ पिचासी में उत्पादन में कितने परसेंट की वृद्धि। कोई दिक्कत नहीं है, वृद्धि हुई है ना। एक डेटा उन्नीस सौ चौरासी का है और दूसरा डेटा उन्नीस सौ पिचासी का है, मुझे कुछ नहीं करना। वो कह रहा है अगर वृद्धि हुई है या तो छोटी वैल्यू यहाँ लिखूंगा और बड़ी वैल्यू यहाँ लिखूंगा, तभी प्रतिशत वृद्धि होगी। साफ साफ चिल्ला चिल्ला के कहा है कितने परसेंट की वृद्धि हुई है, और वृद्धि तभी हो सकती है जब छोटा नंबर यहाँ लिखा होगा और बड़ा नंबर यहाँ लिखा होगा। लेकिन डेटा अपने घर से मत उठा लेना, डेटा उठाना पड़ेगा आपको उन्नीस सौ चौरासी उन्नीस सौ पिचासी का। जरा चेक करते हैं उन्नीस सौ चौरासी उन्नीस सौ पिचासी के क्या हाल है। जो उन्नीस सौ चौरासी में डेटा दे रखा है इन्होंने पंद्रह और उन्नीस सौ पिचासी में डेटा दे रखा है तीस। भाई साहब उन पंद्रह तीस दे रखा, डबल है, और डबल होता है हंड्रेड परसेंट। एक रुपए की चीज अगर दो रुपए की बेच रहे हो हंड्रेड परसेंट कमा रहे हो, चार रुपए की चीज आठ रुपए की बेच रहे हो हंड्रेड परसेंट कमा रहे हो। ये कितना प्रॉफिट, कितने प्रतिशत की वृद्धि है? ये हंड्रेड परसेंट की वृद्धि है। कैसे निकालते हैं? जैसे भी आपको निकालना है आप ऐसे निकाल सकते हैं, जो भी तरीके आपके पास। मैं आपके तरीकों को चेंज नहीं करना चाह रहा, मैं सिर्फ आपके पैटर्न को बताना चाह रहा कि पंद्रह की वैल्यू अगर तीस हुई है तो कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है, तो मान लो के परसेंट, तो कैसे निकालते हैं? पंद्रह गुणे के बटे सौ बराबर के, इन दोनों के बीच का डिफरेंस पंद्रह, तो के बराबर कितना आ जाएगा? सौ परसेंट। जैसे भी चाहो वैसे निकाल सकते हो। यहां पर मैं आपके तरीके को चेंज नहीं करना चाह रहा। आगे बढ़ो, ये देखो उन्नीस सौ, ये तो हो गया ना, वृद्धि हुई है हंड्रेड परसेंट। वे कौन से दो उत्तरोत्तर वर्ष हैं, यानी कि दो साल ऐसे कौन से हैं, दो वर्ष ऐसे कौन से हैं जिनमें खाद्यान्नों की उत्पादन की परिवर्तन दर सबसे कम है, जहां पे सबसे कम चेंजेस हुए हैं, जहां पे सबसे कम चेंजेस हुए हैं, वे कौन से दो उत्तरोत्तर वर्ष हैं, यानी कि दो साल ऐसे कौन से हैं जिनमें खाद्यान्न के उत्पादन की परिवर्तन दर सबसे कम है। सर चेक करते हैं कि कौन से में सबसे कम है।
देखिए 1980 का तो हम बता नहीं सकते क्योंकि 1980 का हमें क्या पता पहले क्या है, उन्नीस सौ उन्यासी का हमें पता है, उन्नीस सौ नवासी का हमें पता नहीं, उन्यासी का डेट पता नहीं है, तो उन्नीस सौ अस्सी हमें क्या मालूम। उन्नीस सौ इक्यासी में वृद्धि हुई है, उन्नीस सौ इक्यासी में तो ये भी नहीं ले सकते, ये भी नहीं ले सकते, इसमें तो पता ही नहीं है। उन्नीस सौ बयासी में कमी हुई है, ये ले सकते हैं। इसमें वृद्धि हुई है तो ये नहीं ले सकते। इसमें फिर से कमी हुई है, कमी हुई है, अरे हुई है ना हुई है, और इसमें वृद्धि हुई है तो ये नहीं ले सकते। तो कौन कौन से आ रहे हैं? उन्नीस सौ बयासी और उन्नीस सौ चौरासी। उन्नीस सौ बयासी और उन्नीस सौ चौरासी में ही कमी हुई है और कहीं पर कमी हमको होती हुई प्रतीत नहीं दिख रही है। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ नहीं हुआ? उन्नीस सौ बयासी और उन्नीस सौ उन्होंने कहा था परिवर्तन दर सबसे कम दो ही है। अगर तीन चार ऑप्शन होते तो चेक भी कर सकते थे, तीन चार ऑप्शन होते तो चेक भी करते, परिवर्तन दर सबसे कम है। लेकिन दो ही साल पूछे और दो ही साल ऐसे हैं जिनमें प्रतिशत वृद्धि मतलब कमी हुई है, प्रतिशत निकालने की आवश्यकता नहीं पड़ी। अगला देखिए, अब ये क्वेश्चन कैसे आ जाएगा? ऐसे आ जाएगा। जो नाम देना है, बार ग्राफ, लाइन ग्राफ, दुनिया भर के तमाम नाम, आपको सिर्फ डेटा देखना चाहिए, फोकस कहाँ होना चाहिए, डेटा कैसे देखेंगे। ये देखा है यूनिट लाख टन में, गोली मारो इस बात को, ठीक है। ये उत्पादन की बात हो रही है, तो जो ऐसा सिंबल है ये उत्पादन, ये वाला जो सिंबल है ये उत्पादन की बात हो रही है, ये उत्पादन की बात हो रही है, ये उत्पादन की बात, ये उत्पादन की बात और ये उत्पादन की। ये ऐसा सिंबल है, ये ट्रायंगल का सिंबल उत्पादन को नोट कर रहा है और स्क्वायर वाला सिंबल मांग को नोट। तो ये वाला मांग, ये वाला मांग, ये वाला मांग, ये वाला मांग, ये वाला मांग। अब आपसे क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं, क्वेश्चन मैं बता रहा हूं। क्वेश्चन का तरीका आपसे ये पूछ सकता है कि कंपनी ए का, कंपनी ए का, कंपनी ए की बात हो रही है, तो कंपनी ए के लिए मांग उत्पादन ये है और मांग ये है। कंपनी ए की बात हो रही है तो कंपनी ए के लिए मांग उत्पादन ये लगाएंगे और कंपनी ए के लिए मांग उत्पादन ये होगा और कंपनी बी के लिए मांग उत्पादन ये होगा, कंपनी सी के लिए मांग और उत्पादन ये होगा, कंपनी डी के लिए मांग और उत्पादन ये होगा, कंपनी ई के लिए मांग और उत्पादन ये होगा और कंपनी एफ के लिए मांग और उत्पादन ये होगा। अब क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि कंपनी ए में, सॉरी कंपनी बी में, कंपनी बी में मैं क्वेश्चन पूछूं कि कंपनी बी में उत्पादन कितना ज्यादा है कंपनी सी की अपेक्षा, तो कंपनी बी में उत्पादन है छत्तीस सौ साठ। कंपनी उत्पादन की बात हो रही है, इस सिंबल क्या का है उत्पादन, तो कंपनी बी में उत्पादन है छत्तीस सौ साठ और कंपनी सी में उत्पादन है इकतीस सौ, तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस पूछ सकता है। आपसे यह भी पूछ सकता है कि कंपनी ए में, कंपनी ए में जो उत्पादन है, जो मांग है वो उत्पादन से कितनी ज्यादा है। ये जो सिंबल है यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है, अगर नहीं दिख रहा हो तो उसको थोड़ा सा नीचे कर लो।
थोड़ा नीचे कर लो, ना दिख रहा हो, ठीक है। ये वाला जो सिंबल है ये किसको डिनोट कर रहा है? देखो मांग को। क्वेश्चन ऐसे बन सकता है, कंपनी ए की मांग, कंपनी ए की मांग मतलब 2100, इसके उत्पादन मतलब 1450 से कितनी ज्यादा है। ऐसा ही क्वेश्चन बी के लिए पूछ सकता है, ऐसा ही क्वेश्चन सी, डी और ई के लिए पूछ सकता है। आपसे ये भी पूछ सकता है कि उपरोक्त में कितनी कंपनियां, 1 2 3 4 5 6, उपरोक्त 6 कंपनियां ए टू एफ यानी ए से एफ तक उत्पादन का औसत कितना है, उत्पादन का औसत कितना है। तो उत्पादन ये वाला सिंबल डिनोट करता है, तो इन नंबर को मैं सबको जोड़ूंगा और 6 से भाग कर लूंगा, औसत निकल आएगा। उपरोक्त 6 कंपनियों की मांग का औसत कितना है, तो मांग ये वाला सिंबल डिनोट करता है, तो इनकी सबकी मांग को जोड़ूंगा और 6 से भाग कर लूंगा, यहां से भी एवरेज आ जाएगा। क्लियर हुआ? और बढ़ते हैं, ये भी पूछ सकता है कितने प्रतिशत वृद्धि, कितने प्रतिशत कमी। आप टेंशन मत लो, आप टेंशन मत लो, बस आपको डेटा देखना आना चाहिए। मैं जितने क्वेश्चन बता रहा हूं इसी प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं, ज्यादा इतना खतरनाक तुम्हारा नहीं आ रहा है। अब क्वेश्चन ये पूछने लगे, कंपनी एफ की उत्पादन, कंपनी, कंपनी एफ का उत्पादन जो है कंपनी एफ की मांग से कितना ज्यादा है, तो कंपनी एफ का जो उत्पादन है 4500 है और कंपनी एफ की जो मांग है वो 3300 है, तो कितना ज्यादा है? 1200। कितना है? क्या क्वेश्चन यहां नहीं बन सकता? क्या यहां नहीं बन सकता? यहां नहीं बन सकता? यहां नहीं बन सकता? यहां नहीं बन सकता? कहीं भी क्वेश्चन बन सकता है। तो आप क्वेश्चन से मत डरो, आप पैटर्न को समझो, जितना करा है इसको सुकून से समझना बैठ के आराम से कि मैं क्या क्या बोल रहा हूं, ठीक है। आगे एक दो क्वेश्चन और करके देखते हैं। क्या कंपनी बी की मांग कंपनी एफ के उत्पादन का कितना परसेंट है? चिंता नहीं, कितना परसेंट है। बात हो रही है बी और एफ की, बी और एफ की, कि कंपनी बी की मांग, लेकिन कंपनी बी की मांग और एफ के उत्पादन, एफ के उत्पादन की बात हो रही है का कितना परसेंट है। हमें बस ये पता है मैं के वहां लगाऊंगा जहां वैल्यू बड़ी होगी। चलो चेक करते हैं, कंपनी बी की मांग कितनी है। कंपनी बी ये है, कंपनी बी ये है और कंपनी बी की मांग है वो है 3150। कंपनी बी की मांग कितनी है? 3150 और कंपनी एफ का उत्पादन और कंपनी एफ का उत्पादन है 4500। कंपनी एफ का उत्पादन है 4500। अब मुझे नहीं पता के कहां लगाऊंगा, मैं के लगाऊंगा बड़े वाले के साथ। बस इस बात को ध्यान रखना है, के कहां लगाऊंगा? बड़े वाले के साथ। ये डबल जीरो से ये डबल जीरो कट जाएंगे, के बराबर हो जाएगा 3150 बटे पैंतालीस। सॉल्व करते हैं, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह एकम पंद्रह, ये तो दो सौ दस बटे तीन कितना परसेंट आ जाएगा? सत्तर परसेंट आएगा। मैं टेंशन नहीं लूंगा, नहीं लूंगा तो नहीं लूंगा, बस मुझे एक बात पता है कि मैं कितना परसेंट पूछा है, तो कंपेयर हमेशा अमीर से होती है, गरीब से नहीं होती है। कोई बंदा अपनी तुलना कभी अपने गरीब से नहीं करता है। अगर मेरे पचास परसेंट नंबर आए तो मैं उससे खुश नहीं होऊंगा कि उसके चालीस परसेंट आए, मैं सोचूंगा जो टॉपर है भाई उससे नंबर कम आए। मेरे पास अगर छोटी गाड़ी ऑटो है ना, तो मैं ये नहीं सोचूंगा उसके पास एक भी नहीं गाड़ी, मैं सोचूंगा भाई उसके पास बड़ी गाड़ी है, मेरे पास छोटी गाड़ी है। तो कंपेयर आप किससे करते हो?
बड़े वाले के साथ। तो सब कौन करेगा अलग से? सवाल हमने बनाया तो डीएनए हम अपना डालेंगे अपने तरीके, जैसे हम सोचते हैं वैसे एग्जामिनर सोचेगा, बाहर से नहीं ला रहा दिमाग। आगे बढ़ो। क्या है कंपनियों की औसत मांग और उनके औसत उत्पादन में, भाई साहब औसत मांग, टोटल मांग को जोड़ा उसका औसत निकालना है, टोटल उत्पादन को जोड़ा उसका औसत निकालना है, उन दोनों के बीच का डिफरेंस नहीं, ऐसे नहीं। आप उत्पादन जोड़ेंगे टोटल और मांग जोड़ेंगे, इन दोनों के जो बीच का डिफरेंस आएगा उसका औसत निकालना, तो सवाल आसान पड़ेगा, वरना यहां भी छह से भाग करोगे, यहां भी छह से भाग करोगे, तब जाके आंसर आएगा, तो ये टिपिकल हो जाएगा भाई। तो आप क्या करना, टोटल उत्पादन जोड़ देना और टोटल मांग जोड़ देना, उनके बीच का डिफरेंस निकाल के औसत बाद में निकालना, तो सवाल आसान पड़ेगा, वरना प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी अच्छी वाली। आगे बढ़ो। कहा है कंपनी ए का उत्पादन कंपनी सी की मांग के लगभग कितने परसेंट है, डजेंट मैटर कितने प्रतिशत है, ए और सी के उत्पादन की बात हो रही है। कंपनी ए के उत्पादन और सी की मांग, ए उत्पादन की बात हो रही है और ये सी की मांग की बात हो रही है। मैं के वहां लगाऊंगा जहां वैल्यू बड़ी होगी। मैं इस क्वेश्चन को करना चाहूंगा, आओ ए का उत्पादन चेक करो, ए का ये बात वैल्यू है और ए का जो उत्पादन है ये वाली वैल्यू 1450 है, 1450 है, और सी की मांग की बात हो रही है और सी की मांग है तुम्हारी 2600, कितनी है 2600। मुझे नहीं पता के मैं लगाऊंगा यहाँ पे क्योंकि वैल्यू है ये बड़ी, के बटा सौ, ये आंसर आ जाएगा, जो भी आएगा डजेंट मैटर। मैं सवाल सॉल्व करने नहीं बैठा हूँ यहाँ पे, ठीक है। मैं सिर्फ आपको तरीके समझाने जा रहा हूँ कि किस किस तरीके से क्वेश्चन को आप तोड़ सकते हैं। अगला आइए, उत्पादन से अधिक मांग वाली कंपनियां और मांग से अधिक उत्पादन वाली कंपनियां, वही ऐसी कंपनियां जोड़ो जिनकी मांग ज्यादा हो उनका रेशियो, और ऐसी कंपनी जिनका मांग एक की एक की मांग ज्यादा होगी, किसी की मांग ज्यादा होगी, किसी का उत्पादन ज्यादा होगा, तो ऐसी कंपनियां जोड़ो जिनकी मांग ज्यादा हो और ऐसी कंपनी चेक करो इनका उत्पादन। चलो चेक करते हैं इस क्वेश्चन करते हैं। उत्पादन से अधिक मतलब पहली ऐसी कंपनियां जिनका उत्पादन से अधिक मांग यानी कि मांग ज्यादा हो, ऐसी कंपनी जिनकी मांग ज्यादा हो और मांग से अधिक उत्पादन और जिनकी उत्पादन ज्यादा हो। देखो उत्पादन से अधिक मांग वाली कंपनी, उत्पादन से ज्यादा क्या हो मांग, तो जिनकी मांग ज्यादा हो और जिनका उत्पादन कम हो, इनका रेशियो निकालना है। चलो चेक कर लेते हैं, कोई बात नहीं। देखो चेक करना पड़ेगा क्या मांग ज्यादा है उत्पादन ज्यादा है। मांग ज्यादा है क्योंकि मांग है 2100, उत्पादन है 1400, तो ए कंपनी आ जाएगी, ठीक है। क्या बी वाले की चेक करो कि बी वाले की भाई मांग कितनी है और मांग कितनी है 3150, और उत्पादन कितना है, तो ये वाली बी इधर चली जाएगी, उत्पादन ज्यादा है। सी वाले की बात करें, सी वाले की मांग कितनी है 2600, उत्पादन कितना है 3100, तो सी इधर चली जाएगी, उत्पादन ज्यादा है। चलो इसकी डी की बात करें, डी की मांग कितनी है पाँच हजार, उत्पादन कितना है? बयालीस सौ, तो डी इधर चली जाएगी। ठीक है, ई की बात करें, मांग कितनी है? अट्ठाईस सौ, उत्पादन कितना है? सैंतीस सौ पचास, तो उत्पादन ज्यादा है तो उत्पादन तुम्हारी कौन है? ई, ई इधर चली जाएगी। एफ की बात करते हैं, जो एफ है तो एफ की जो मांग है वो कितनी है? तैंतीस सौ, और एफ का जो उत्पादन है वो कितना है? तो उत्पादन ज्यादा है ना, तो एफ यहां जाएगा। तो इधर कंपनियां हैं दो और इधर कंपनियां हैं चार, तो रेशियो आ जाएगा एक और दो, एक और चार है, कितना आ जाएगा? एक और दो। कोई दिक्कत हो रही, कोई तकलीफ हो रही, कोई आपत्ति आ रही, क्या इन बातों को नहीं समझ सकते हो? ना समझोगे बीस नंबर खो बैठोगे, बैठोगे खो बैठोगे पक्का। आगे बढ़ो, खो के बैठे हो। ये अलग डेटा आ गया, ये कंपनियों का आ गया भाई, जे का तीस, इस जे का पच्चीस, तेईस, तीस, तैतालीस, ये सब सजा दिया, इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है आपको, इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। डेटा यहाँ लिखा होता पच्चीस तो क्या उपरोक्त में से ऐसी कौन सी कंपनी है जिसका उत्पादन सबसे ज्यादा है तो तैतालीस, उपरोक्त में से ऐसी कौन सी कंपनी है जिसका उत्पादन सबसे कम है तो एफ, उपरोक्त में से इनका औसत पूछ लेगा, कौन सी सबसे ज्यादा कौन सी बढ़ोतरी, दुनिया भर का क्वेश्चन पूछ लेगा। आप पैटर्न को समझो, आप पैटर्न को समझो, मैं बार बार बोल रहा हूं, आप पैटर्न को समझो। बीस में से बीस नंबर आप ला सकते हैं, क्योंकि आपको पैट में नंबर की कमी नहीं है, ऐसा नहीं कि टाइम की कमी नहीं है। भाई हम लोग तैयारी कराते हैं, हम लोग तैयारी करते हैं कि साठ मिनट में सौ क्वेश्चन बनाने वाली, साठ मिनट में सौ क्वेश्चन बनाते हैं और साठ मिनट में सब क्वेश्चन पूछता है, और इसमें एक सौ बीस मिनट में, कितने मिनट में? एक सौ बीस मिनट में सौ क्वेश्चन पूछ रहा है। समझ में आ रहे हैं? डबल टाइम है, टाइम भी डबल है, लेवल भी कम है, और क्या चाहिए जान लोगे क्या? समझ में आ रहा है? तो इस पे काम करो। मिलते हैं किसी नेक्स्ट क्लास में। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और पढ़ाई करने में व्यस्त रहिए।